यवतमाल जिले के दिग्रस तहसील में एक सड़क की दुर्घटना के बाद जब्त किया गया ट्रैक्टर थाने में लाया गया। तब उस ट्रैक्टर की ट्रॉली पर कोई भी नंबर नहीं था, लेकिन जब्ती में होते हुए भी कानून का उल्लंघन कर उस पर नंबर लिखकर रेडियम स्टिकर कैसे चिपकाए गए, जिसको लेकर कई तरह के सवाल निर्माण हो रहे हैं। पेश है दिग्रस से संवाददाता जुबैर खान की ये खास रिपोर्ट।
होली की पूर्व संध्या यानी बीते 6 मार्च को लाखरायजी फाटे पर हुई सड़क दुर्घटना में महागांव निवासी श्याम अशोक मोहाड़े नामक युवक की दर्दनाक मौत हुई थी, जिसके बाद गुस्साए गाँव वालों और मृतक के परिजनों ने जब तक संबंधित ट्रैक्टर चालक पर कोई कार्रवाई नहीं की जाती तब तक मृतक को पुलिस थाने में लाने का मन बना लिया था। लेकिन पुलिस ने सख्त कार्रवाई का आश्वासन देते हुए शव को थाने में लाने नहीं दिया और घटना वाले दिन देर रात को अज्ञात वाहन चालक के खिलाफ मामला दर्ज किया गया। घटना के दूसरे दिन यानी 7 मार्च को एक ट्रॉली वाला ट्रैक्टर थाने में लाया गया। गौरतलब है कि इस ट्रैक्टर का नंबर अस्पष्ट था और ट्रॉली पर तो कोई नंबर ही नहीं था। ऐसे में दूसरे दिन थाने में आश्चर्यकारक रूप से एक अन्य नंबर वाली ट्रॉली लाई गई। खास बात यह थी कि इस ट्रॉली पर न सिर्फ नंबर बल्कि ट्रैफिक विभाग के मापदंडों को पूरा कराने के लिए उस पर रेडियम के स्टिकर्स भी चिपकाए हुए थे, जिसको देखते ही आसानी से पता चल जाता है कि ये स्टिकर्स हाल फिलहाल में लगाए गए हैं। इस खबर के वीडियो को अगर गौर से देखा जाए तो दो भिन्न ट्रॉलियों का फर्क साफ नजर आता है। बहरहाल इस मामले में जांच अधिकारी के तौर पर काम कर रहे दिग्रस पुलिस थाने के पीएसआई नरेंद्र मानकर ने भी INBCN को फोन पर बताया था कि ट्रैक्टर चालक मालिक मनोहर विट्ठल लोहेकर के खिलाफ धारा दो सौ उनासी और 304 ए के तहत मामला दर्ज कर लिया गया है। ऐसे में कुल मिलाकर यह बात सामने आती है कि भले ही दिग्रस पुलिस ने संबंधित आरोपी पर मामला दर्ज कर लिया हो, लेकिन घटना के दूसरे दिन ट्रैक्टर और ट्रॉली थाने में लाने के बाद शाम को अन्य ट्रॉली से कैसे बदल दी गई? अगर ट्रॉली बदली नहीं की गई तो पुलिस थाने के प्रांगण में खड़ी उस ट्रॉली पर नंबर लिखने की, रेडियम चिपकाने की इजाजत किसने दी? ट्रॉली पर नंबर नहीं होने का खुलासा होने के बाद कहीं आरोपी को वाहन संबंधी कानूनी पचेड़ों से बचाने का मौका तो नहीं दिया जा रहा है? इस तरह के कई सवाल खड़े हो रहे हैं। INBCN News ने भी जब इन सारे सवालों को दिग्रस पुलिस के समक्ष रखा तब उनसे कोई पुख्ता जवाब नहीं मिला। हालांकि पुलिस बार-बार इस मामले में निष्पक्षता से जांच का हवाला देते हुए आरोपी को बचने का कोई मौका नहीं दिया जाएगा, इस आशय का जवाब देती रही। बहरहाल इस पूरे मामले में कथित आरोपी जिसके खिलाफ मामला दर्ज हो चुका है उसकी पार्श्वभूमि एक रेती व्यवसायी की है, और तहसील में रेती तस्करों की दबंगई किसी से छुपी नहीं है, इसलिए इस मामले में संबंधित व्यक्ति के राजनीतिक प्रभाव को भी नकारा नहीं जा सकता। ऐसे में देखना होगा कि क्या दिग्रस पुलिस इस दुर्घटना में मृत हुए युवक और उसके परिवार को इंसाफ दिलाती है या फिर इस मामले की जांच सड़क दुर्घटना के नाम पर की गई एक मामूली औपचारिक जांच प्रक्रिया बन के रह जाती है। INBCN news के लिए दिग्रस से जुबैर खान की रिपोर्ट।